हेलो एविवान मैं हुझ जैश राजगोर और स्वागत है आप सभी का इस नए इंट्रस्टिंग यूट्यूब वीडियो में दोस्तों हम पढ़ रहे हैं 12 स्टायर का एकनॉमिक्स नियू सिलेबस चाप्टर नमबर फाइव फॉर्म्स ऑफ मार्केट जी यहां दोस्तों पिछले कुछ वीडियो में हमने देखा है अबाउट क्लासिफिकेशन ऑफ मार्केट ऑन बेसिस ऑफ प्लेस, टाइम अंड कॉंपेटिशन हमने पिछले वीडियो में देखा about price determination under perfect competition लेकिन अब perfect से बढ़ते हैं imperfect की ओर जी हां दोस्तों classification on the basis of imperfect competition जिसमें एक सबसे important type of market है monopoly जी हां दोस्तों आज का ये वीडियो बहुत important है, बहुत खास है monopoly से related question board exam में, महरास्टर बोड में बहुत बार आ चुके हैं और काफी interesting और मज़ेदार या answer होने वाला है, चलिए दोस्तों शुरू करते हैं जी हां दोस्तों classification of market कुछ इस प्रकार हमने देखा था on the basis of place, time and competition, competition के अंदर perfect competition हमने already कर लिया है गर आपने वो वीडियो नहीं देखा है, तो जरूर देखिए हमारे playlist में जाकर या आई बटन पर क्लिक करके उसे जरूर देखिए, तो एक अच्छा recap आप कर लेंगे अब बढ़ते हैं, imperfect competition में जिसका पहला प्रकार है Monopoly, जी हां दोस्तों, क्या है exactly ये Monopoly का concept और क्यों है ये इतना ज्यादा interesting और मज़ेदार जी हां दोस्तों, Monopoly, ये एक Greek word है Mono means single and poly means seller Yes, Mono means single, poly means seller Once again, I repeat, दोस्तों, Mono means single, poly means seller and thus, Monopoly का मतलब है single seller जी हां दोस्तों, एक ऐसा competition या ऐसा market जहां पर सिर्फ single seller है, उसके competition में कोई है ही नहीं ऐसे type of market को कहते हैं, Monopoly market The term Monopoly is derived from the Greek word Mono which means single and poly which means seller Monopoly is a market in which there is only one seller who controls the entire market supply for a product which has no close substitute बहुत गहरी बात है दोस्तों और ये slide को आप mark कर लीजे ये slide आपको पूरा वीडियो समझा देती है और जो भी आगे हम features of Monopoly पढ़ने वाले हैं वो सभी यहाँ पर एक हिसाब से दिये गए हैं दोस्तों Mono means single, poly means seller यानि Monopoly का मतलब होता है single seller ऐसा market जहाँ पर एक ही seller है और वो जो product बेच रहा है वो कोई और नहीं बेच रहा है there is no close substitute to it साथ ही साथ पूरा market का supply जो है वो control कर रहा है और इसी लिए वो Monopoly market चला रहा है दोस्तों Chamberlain, महान एकनॉमिस्ट है यह Chamberlain जो कहते हैं Monopoly refers to a single form which has control over the supply of a product which has no close substitute चलिए दोस्तों देखते हैं और क्या features हैं खास Monopoly में दोस्तों features of Monopoly यह 7 point का कुल मिला कर answer हमारे textbook में दिया गया है और दोस्तों यह 7 point बहुत ज़्यादा easy है और इसी लिए short code की कोई जरुरत नहीं है जिया दोस्तों आसानी से यह 7 points आप याद कर लेंगे और यह question board exam में कई बार आ चुका है अगर आप refer करना चाहें तो धून सकते हैं पास कई papers में Monopoly का यह question आ चुका है question का नाम है features of Monopoly 7 points बहुत simple और बहुत आसानी से आप याद कर लेंगे keyword की जरुरत नहीं है जिया दोस्तों single seller no close substitute barriers to entry complete control over the market supply price maker price discrimination no distinction between firm and industry हर point के दौरान आपको यही याद रखना है कि यह क्यों हो रहा है क्योंकि एक ही seller है इसलिए हो रहा है कि किसी को इसकी जरुरत नहीं है चलिए दोस्तों देखते हैं आसानी से कैसे हम इसे याद रख सकते हैं सबसे पहले single seller in monopoly there is no competition as there is only one single producer or seller of the product but the number of buyers is large यहां दोस्तों दुकान वाले की चांदी है क्योंकि वो अकेला बेच रहा है कोई competition नहीं है खरीदने वाले बहुत हैं और खरीदने वालों के पास कोई option भी नहीं है उसी के पास आने वाले हैं goods को खरीदने के लिए और इसलिए it is called as monopoly market where there is only single seller बढ़ते हैं आगे दोस्तों आसान सा point number two no close substitute monopoly market की खासियत ही यह है कि एक दुकानदार बेच रहा है और उसका जो product है उसका कोई substitute किसी के पास नहीं है there are no close substitutes for the product of the monopolist therefore the buyers have no choice they have to either buy the product from the monopolist or go without it यानि खरीदना है तो उसी से खरीदना पड़ेगा वरना उस good के उस product के बिना रहना पड़ेगा the cross elasticity of demand for this product or his product is either zero or negative तो इस प्रकार दोस्तों काफी clear बात है monopoly market एक ऐसा imperfect market है एक imperfect competition का market है जहां पर सिर्फ एक ही seller है और उसके product का कोई substitute नहीं है बढ़ते हैं आगे तीसरा point है barriers to entry जहां दोस्तों perfect competition में हमने एक point पड़ा था जिसका नाम था free entry and exit लेकिन यह उसका विपरीथ है उसके opposite है barriers to entry रुकावटे हैं entry of the rivals is restricted due to legal, natural, technological barriers which do not allow the competitors to enter the market यानि कई रुकावटे हैं कई barriers हैं और इनही barriers की वज़े से market में सिफ एक ही seller है जो अपने हिसाब से goods को बेच रहा है control कर रहा है supply को और दूसरों को entry करने नहीं दे रहा है बढ़ते हैं आगे दोस्तों अगला type है complete control over the market supply जी यहां दोस्तों हर point एक दूसरे से जुड़ा हुआ है क्यों complete control over the market supply क्योंकि he is the single seller वो खुद ही बेच रहा है तो उसको पता है कब ज्यादा बेचना है और कब कम कि जब उसे ज्यादा दाम मिलेंगे तभी वो ज्यादा बेचेगा जब उसे कम दाम मिलेंगे वो supply नहीं करेगा और इसलिए he has the complete control over the market supply the monopolist has complete hold over the market he is the sole producer or seller of the product and does he has complete control over the supply बढ़ते हैं आगे दोस्तों अगला असान सा point है price maker अब CDC और simple सी बात है दोस्तों जब वही अकेला बेचने वाला है तो उसे पता है कि घ्रहकों के पास कोई और choice नहीं है तो वो मन मर्जी का दाम ले सकता है because he is the price maker and not the price taker जी हाँ दोस्तों वो price जो ग्रहक देंगे वो नहीं लेगा वो अपना price को तै करेगा और उस price पर बेचेगा a monopolist can fix the price of his own product as he controls the whole market supply monopolist is a price maker yes my dear students he is the price maker and does बहुत clear बात है कि वो ही price तै करता है बढ़ते हैं आगे दोस्तों अगला point बहुत एहम है ये point अलग से एक answer में भी आ चुका है दोस्तों price discrimination under monopoly याद रखिए monopoly के अंदर price discrimination होता है ग्रहक देखकर पुड़ी बानना जी याँ दोस्तों कई बार ये कहावत यूज की जाती है जब दुकांदार ग्रहक देखकर भावताय करता है कि अगर ये ग्रहक मुझे ज्यादा पैसे दे सकता है तो इससे ज्यादा चार्ज करूं कोई कम दे सकता है तो इससे थोड़ा adjust करनों इसी को कहते है price discrimination monopolist being a price maker he can charge different prices to different consumers for the same product product तो वही बेच रहा है लेकिन लोगों से अलग-अलग दाम ले रहा है किसी से ज्यादा तो किसी से कम जियां दोस्तों yes for the same product on the basis of time, place, etc thus price discrimination is an important feature of monopoly market for example students and senior citizens are provided railway tickets at concessional rates तो इस प्रकार दोस्तों monopoly जब होती है तो मन मर्जी ज़रूर होती है यहां पर और इसी लिए price discrimination होता है yes, no distinction in firm and industry आखरी point है दोस्तों firm और industry में कोई अंतर नहीं है क्योंकि producer भी वही है और जो seller है वो भी वही है तो याद रखिए दोस्तों आपने इच भगवान है no distinction between firm and industry a monopolist is the sole seller competition ही नहीं है no close substitute single product है वही बेचने वाला है तो firm और industry में कोई difference नहीं है खुदी firm है, खुदी industry है तो आसानी से दोस्तों यह 7 point का answer question का नाम है monopoly and features of monopoly याद रखिए दोस्तों mono means single, poly means seller and that is why monopoly means single seller, 7 points का ही आसान सा answer, short code की जरुवत ही नहीं है complete control over the market supply price maker है, वो खुद price तै करता है price discrimination करता है क्योंकि वो price maker है और इसलिए there is no distinction between firm and industry तो इस प्रकार दोस्तों आसान सा यह answer imperfect competition का पहला type आज हमने complete कर लिया है 7 points का answer monopoly and features of monopoly मिलेंगे अगले वीडियो में फिर एक बार कुछ नए interesting answers के साथ तब तक के लिए बने रही है हमारे चानल पर do like, share and subscribe